है कि तो सबसे पहले हम बात कर लिते हैं इसके प्राइज इसके फिर्यज़ की ठीक है तो आप देख पह रहा है यह मोमरी कार्ड थीक है आप आपको यहां पर टोटल डिटेल्स दी गई है ठीक है अब यह आपको देख पा रहा है आप चौन सट जीवी SD card है और 170 MBS ठीक है जाने की MBS का मतलब है यह पर सेकिंड ठीक है जाने की इतने आपको दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस बात को मैं आपको लिखके दे सकता हूं यहां पर आपको देखने को मिल जाता है इस पीड ठीक है अब इस पीड इसमें दो तरीके की होती है ठीक है स्पीड कौन-कौन होती है वह जान लेते हैं आपको यहां पर देखने मुल जाती है रेड स्पीड और Rye iD ? ठीक है रेड Heidi स्पीड क्या होती पड़ आपकी जो memory card में डाटा है ठीक है आनकि जो भी आपने फोटू किलिक क ön है वीडियो क्लिक करिए है या फिर आपने कुछ भी है पर रिकॉर्ड किया है ठीक है और वो डाटा आपका इस मोमोरी कार्ड में अब इस मोमोरी कार्ड से आप लॉप्टॉब में लेना चाहते हैं डाटा को ट्रांस्पर कर रहा है ठीक है तब आपको यहां पर यह रेड़ वाली स्पीड काम करती है ठीक है इससी के साथ में आपको यहां पर그램 जाती आप Ride Speed आप इससे समझ सकते हैं यह वो Speed होती है जो कि आप Camera से Photo Click करते हैं फिर Video Shoot करते हैं तब आपके जो Camera के दुआरा जो आपके Memory Card में जो Data है वो Transfer होता है ञांदर ठीक है तो वो होती है यानिकि 80MB पर Second ठीक है आपके Memory Card में जो डाटा है वो जाएगा ठीक है तो यह स्पीड होती है ठीक आप यह पर आप देखने हो मिल जाता है तीशेयर वारंटी ठीक है अगर यह खराब हो जाती है तब आपको दूसरी मिल जाती है यहाला कि यह खराब नहीं होती है क्योंकि तूट कर ही यह आती है ठीक है क्योंकि अगर तूटती नहीं है तब आपकी यह खराब नहीं होती है इसके बाद में आप यह भी समझ गया है अब बात कर लेते हैं इसके आपको यहाँ पर यह देखने को मिल लिया है 3 और आपको यहाँ पर मिल जाता है 1 ठीक है तो इसका आखिर क्या मतलब होता है आप इसमें 4K की वीडियो सूट कर सकते हैं तो अब हम इसे open कर लेते हैं और इस memory card के लिए यहाँ से निकाल लेते हैं ठीक है तो मैं इसे यहाँ से open कर देता हूं कहीं से इसे पूरी तरीके से see लिए यह कर देख कर दो दो ए अंडन किमघँ से लेख। मैं उेख। मैं लेख किमोल बांट गैसे इसमेट से इसे अne मैं ईसे तो ako कि इसे हम ओपन कर लेते हैं यहां से कि अगर आपके पास बिलेट है तब आप बिलेट से से निकाल लीजीगा क्योंकि तूटे नहीं है ठीक है कि यह हाड पन नहीं है इसकी एक अगा गपए लेएग आपके लेगा से नहीं है कि इसे हाँ कम आपके इसे बिलेट से बिलेटेदे हैं इसके बाद में हम बात कर लिते हैं SC और XC का आखिर क्या मतलब होता है इसमें यह सिंबल आखिर इसके अंदर क्यों दिये गए होते हैं तो इसका मतलब है कि आप 4GB से अधिक की इसमें वीडियो वना सकते हैं तो आखिर इसका यही मतलब होता है U1 और आपको U3 देखने को मिलता है जैसे कि यह आपको देखने मिल ले है U3 तो इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है कि अगर आपका U1 लिखा हुआ होता तो आपको यहाँ पर देख जो आपका data transfer है वो कम में कम होता 10 MB पर second ठीक है और आपका यहाँ पर U3 है तो इसका मतलब है कि 30 MB पर second का जो कम में कम data है वो आपका transfer होता ही होता है जब भी आप मोमोरी कार्ड खरीदने जा रहा है तो इन बातों को आपको जरूर धिहान देना चाहिए वीडियो को अच्छी लगिए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहां है